कि ये सबसे आगे ख़णे ते इस प्रथा को खतम करने के लिए उस काल की महिला है बिटिशेस के अत्याचार से बचने के लिए ये स्टेम लेना चाहती हो एक क्रूर प्रथा के बारे में बात करेंगे जो सदियू से सनातम दरम को बदराम करती हुए आई है और वो है सती प्रथा इसकी शुरुवात कैसे हुई बिटिशेस के स्टेम प्रथा रहा और इसका अंत कैसे हुआ आज ये सब कुछ कवर करेंगे इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कहना चाओंगा अगर आप पहली वर मेरे चैनल पे आएं तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा योग आपकर एक सेकेंड कात विये हमारी मेनत सफल करने के लिए लोग सोचते हैं कि सती प्रता की शिरुवात जब देवी सती ने अगनी सनान लिया था बगवानशिप के अपमान के लिए महासे हुई परंतु कोई भी महिला सती तब होती है जब उसका पती मढ़ जाता है और उधर बगवानशिप जीवित थे जब देवी सती ने खुद दो अगनी में समर्पित किया था इसलिए सबसे पहले यही बताना चाहूँगा कि सनातन धर्म में कभी सती प्रता थी ही नहीं केवल जो महिला चाहती थी कि मुझे सती होना है वे सुच्छा से सती हुआ करती थी परंतु उसका मतलब यह भी नहीं था कि आग में बैट जाओ इसका अर्थ हुआ करता था कि वे विराग्य लेकर कि किसी मंदिर में राह करती थी इसके कुछ उधारन में आपको दे देता हूँ सनातन धर्म में चार वेद हैं और चारो ही वेदों में सती का कोई भी उन्लेक नहीं आता है हाँ रेगवेदे एक जिक्र जरूर आता है कि एक पतनी अपने पती की मृत के बाद उसके शरीर के साथ जल जाना चाती थी परंतु उसे ऐसा करने से रोका गया था और उसे बोला गया कि तुम नया जीवन शुनू करो रमाहिन कालर भी ऐसा कुछ सुनने को नहीं मिलता यदि अगर ऐसा होता तो दश्रण जी की मर जाने के बाद तेनों ही रानिया उनके साथ सती हो जाती परंतु ऐसा नहीं हुआ मावारत काल की चली बात करते हैं पूरे मावारत में केवल दो ही जगा ऐसा सुनने को मिलता है जहां पहला केस है कि राजा बांडू की पहली पत्नी मादरी उनके साथ सती हो जाती है परंतु दूसरी कुंती पूरे जीवन को विद्वा के तौर पर बिताती है और दूसरा बासुदेव जी जो श्री कृष्णी के पिता थे उनकी चारो राने में से केवल एक रही सिती किया था वो भी सोय इच्छा से सनादम दर्र में ऐसा कही भी उलेक नहीं है यदि ऐसा होता तो मावारत में हजारों लाखों सैनिक मरे थे उनकी पत्निया सिती क्यों नहीं होई ऐसा क्यों लिखा नहीं गया यदि पिशले 5000 साल से 18 शताब्दी तक का इतियास उठा करके देखे तो आप पाएंगे केवल 400-500 कैसे जेल सदीके और एक चीज़ और बता दूं ये जोहर नहीं है जोहर तब होता था जब कोई राजपूत राजा किसी युद में हार जाया कर उनके मृत शरीर के साथ भी क्या परताब किया जाएगा जो अपना बें बहुत जबाइता ख्रूर होता था इसलिए भागी सारिस्तरिया हाँ आप मिल करके आत्म आःक कर लेती थी अब सोचने वाली बात है कि हमारे बारत में इतने जाधा केस機 बड़ गैसे ये बाद शु 30,000 केस कैसे इसके पीचे कुछ रीजन हो सकते हैं देगे जब बिटिश को यहां पर अपना दर्म स्तापित करना था तो उन्होंने जान बूच करके सनातन दर्म के कभी बता बता करके लोगों भड़काया ताकि वो कंवर्ड कर सके उन्टों प्रिश्यानिटी में या फिर उस आगे जानेंगे ये बात है 1829 में जब विलिम बेंटिंग नाम के एक जर्णल ने एक लोग पास किया कि हां भारत देश में सतीप्रता नहीं होगी क्योंकि यहां पर बहुत जाता क्रूरता है यहां पर महिलाओं को जिंदा जला दी जाता था और इस लोग के पास होता ही अ खड़े तो आपको समझ आ जाएगा कि तो खोच सनातन संस्कृते के विरुत्ते ये संस्कृत भाषा को बेकार बताते थे ये वूर्ती पूजा के विरुत्ते ये हिंदों के भी खिलाफ खड़े हुए उन्होंने इंग्लेंड और भारत को एक क्रिस्चन कंट्री का नाम द आते तो कॉमेंट में जरूर बताईएगा हमारे भारत देश में महिला केवल महिला नहीं है वो देवी है लक्षमी है रादा है सीता है ये सब पूजनिये हैं इसलिए कभी भी गलत इतियास मत फढ़िए खुद रिसर्च करिए तब विश्वास कीजिए प्रणा